हेलो दोस्तों, मेरा नाम अमित और मैं स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel Amit's Classes में। दोस्तों ये वीडियो स्पेशली उन कैंडिडेट्स के लिए है जो सेना में जाना चाहते हैं, सेना में भर्ती होके देश की सेवा करना चाहते हैं और देश के लिए ही मर मिटना चाहते हैं। अगर दोस्तों आपका N D A C D S नहीं हो पाया है और अब आपकी एज हो चुकी है, ठीक, आपकी एज करीब पैंतीस चालीस साल हो गई है, तो आप टेंशन मत लीजिए, भर्ती आ गई है, आप ये फॉर्म फिलअप करिए। क्या-क्या है इन सब चीज़ों के बारे में हम आगे बात करेंगे, लेकिन अभी हम आपको एक छोटी सी बात बता दें कि अगर आप बयालीस साल के भी हैं या बयालीस से कम है, ठीक है, मैक्सिमम है यहाँ पे आप फोर्टी टू यानी कि उससे कम है, तो आप ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, अच्छे से तैयारी करके आर्मी फिर से ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। पूरी डिटेल के बारे में हम बात करेंगे यहाँ पे और आई होप यहाँ के बाद से आपको किसी भी चीज़ का कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगा। और अगर आप में अंदर थोड़ा सा भी जज्बा रहा है, अगर आपने एनडीए की तैयारी पहले की है और किसी कारणवश सिलेक्शन नहीं हुआ है, तो मैं आपको बताऊँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको फिर से एक बार लगेगा कि मैं ट्राई करूँगा और फिर से आर्मी में जाने की पूरी कोशिश करूँगा, ठीक है। तो वीडियो अंत तक देखिएगा दोस्तों, अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं ऐसे वीडियोज़ अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुँचे जो आपके काम का हो, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि थंबनेल में ही लिखा हुआ था कि इस वीडियो में हम फुल डिटेल के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो छोटी से लेके बड़ी चीज़, हर चीज़ के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे, हर इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर होगी। वीडियो पूरा ध्यान से देखिएगा ताकि कोई भी डाउट आपका ना रह सके, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसको हम जूम करते हैं और देखते हैं कि सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन यानी कि फॉर्म भरने की तारीख कब से शुरू होगी, तो वो हो जाएगी छब्बीस मई से शुरू होकर पच्चीस जून तक चलेगी, ठीक है। और अगर हम बात करें एग्जाम डेट की तो वो है अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार उन्नीस। अगर हम समय की बात करें कि आपके पास तैयारी के लिए कितना समय बचेगा, तो अप्रॉक्सीमेटली आप मान के चल सकते हैं कि चालीस से बयालीस दिन आपके पास बचेगा, ठीक है, अगर आप अभी से शुरू करते हैं तो। चलिए कुछ और कंडीशंस देख लेते हैं। यहाँ पे एक और चीज़ आपको दिया हुआ है, कैंडिडेट आर रिक्वायर्ड, ठीक है, to apply online at W W W dot join territorial army dot N I C dot in, ठीक है। आगे दिया हुआ है no other mode is allowed for submission of application, यानी कि फॉर्म जो फिल होगा वो सिर्फ ऑनलाइन मोड में होगा, ऑफलाइन मोड में फॉर्म फिलअप नहीं होगा, तो आप ये गलती मत करिएगा, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। कंडीशंस ऑफ एलिजिबिलिटी की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो आपकी नेशनैलिटी जो होनी चाहिए वो इंडियन होनी चाहिए, मेल या फीमेल दोनों चलेगा यहाँ पे। और अगर हम बात करें एज लिमिट की, यानी कि आयु की, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है अठारह से लेकर बयालीस साल तक, ठीक। अगर आपकी आयु इन दोनों के बीच में है तो आप ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो graduation from any recognise university, आपका किसी भी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन होना चाहिए। परसेंटेज की मांग यहाँ पे नहीं है, अगर परसेंटेज होता तो यहाँ पे मेंशन होता, ठीक है। तो आप इसको भी लेके बेफिक्र रहिए, ठीक। चलिए आगे बात कर लेते हैं यहाँ पे physical standard. A candidate must be physically and medically fit in all respects. जाहिर सी बात है, आप आर्मी में अगर जा रहे हैं और लेफ्टिनेंट जैसे पद पे पहले शुरुआत होगी आपकी, तो आप मेडिकली फिट और और फिजिकली दोनों फिट रहेंगे तभी काम हो पाएगा, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एम्प्लॉयमेंट किस तरीके से होगा, गेनफुली एम्प्लॉयड, ठीक है। आगे बात करते हैं। हाँ, यहाँ पे देखिए नोट में लिखा हुआ है कि serving member of the regular army navy, air force, police, G R F, E F and paramilitary and like forces are not eligible. यानी कि अगर आप पहले से ही आर्मी में, नेवी में, एयरफोर्स में या किसी भी चीज़ में जॉब कर चुके हैं तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं हैं, ठीक है। डेट ऑफ रिटन एग्जामिनेशन की बात करूँ मैं यहाँ पे, तो मैंने पहले ही आपको बता दिया था कि ये अट्ठाईस जुलाई है, ठीक है। फॉर्म भरने की तारीख के आगे भी बात हो चुकी है। अब बात करते हैं एग्जामिनेशन सेंटर की, ठीक है। इसने पहले बना ब, बता रखे हैं कि हमारे एग्जामिनेशन सेंटर ये ये होंगे। अगर मैं बात करूँ उत्तर प्रदेश की तो देखिए सिर्फ लखनऊ है और ऐसा कुछ दिख नहीं रहा है यहाँ पे। तो आपसे आप अपने यहाँ का देख सकते हैं कि आप जिस स्टेट से हैं वो यहाँ पे है कि नहीं और वो सेंटर कहाँ पे है, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं सिलेबस की। बहुत इंपॉर्टेंट होगा, मैं सिलेबस के इस इसके लिए अलग से वीडियो नहीं बनाऊंगा। सिलेबस में मैंने आपको बताया कि फुल डिटेल यानी कि फुल डिटेल, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं यहाँ पे सिलेबस की। तो देखिए दो पेपर होंगे, पहला पेपर होगा और दूसरा पेपर। पहले पेपर में क्या क्या होगा, रीजनिंग एंड एलिमेंट्री मैथमेटिक्स, ठीक है। मैथमेटिक्स आएगी और रीजनिंग आएगी, दो घंटे का पेपर होगा। सौ क्वेश्चन होंगे, पचास रीजनिंग से होंगे और पचास मैथ से होंगे और सौ नंबर का भी होगा, ठीक। उसके बाद जो पेपर सेकंड होगा वो जनरल नॉलेज एंड इंग्लिश का होगा और यहाँ पे भी वही चीज़ कि फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चंस एक एक सब्जेक्ट से रहेंगे और फिफ्टी फिफ्टी मार्क्स के रहेंगे। तो अगर मैं बात करूँ टोटल, तो टोटल दो सौ मार्क्स का पेपर होगा, ठीक है। दो शिफ्ट में पेपर होंगे। पहला पेपर जो होगा वो रीजनिंग एंड मैथमेटिक्स का होगा, दूसरा जो होगा जनरल नॉलेज एंड इंग्लिश का होगा, ठीक है। अब स्टैंडर्ड की अगर हम बात कर लें तो जो मैथ होगी यहाँ पे इसको जब आप पढ़ेंगे, ठीक है, तो मैथ जो होगी वो मैट्रिकुलेशन लेवल की होगी। बाकी अदर सब्जेक्ट चाहे वो रीजनिंग का हो या फिर जनरल नॉलेज का हो या फिर इंग्लिश का, वो आपका ग्रेजुएट लेवल का भी हो सकता है। यानी कि यहाँ तक ये पहुँच सकते हैं। बाकी चीज़ें वो एट्थ की भी पूछ सकते हैं, इलेवेंथ की भी पूछ सकते हैं, B A second year, B com second year, इस टाइप की भी पूछ सकते हैं, ठीक। तो ये मतलब है कि ग्रेजुएट लेवल तक वो जा सकते हैं। चलिए देख लेते हैं फुल सिलेबस के बारे अगर हम बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि रीजनिंग में the question paper will be design to test the candidate ability to complete sequence making logical conclusion based on simple pattern of the number, statement, figures, letter, etcetera as may be expected as a rational thinking person without any special study of the subject. यानी कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका जो लेबल होने वाला है वो जैसे कि सिविल में होता है, ठीक है। आप देखते होंगे रीजनिंग उसमें आती है, लेकिन ऐसा नहीं रहता। सी साइड के पेपर में आपने देखा होगा रीजनिंग आती है, लेकिन उतना टफ जो उसका एक लेवल होता है ना वो उस तरीके का रहता है जहाँ पे लॉजिकल रीजनिंग की ज़्यादा बात की जाती है, ठीक है। ऐसे ही नहीं कि आप सॉल्व कर लिए, चार आदमी बैठ गए ऐसे उत्तर की ओर मुँह करके, ऐसी वाली रीजनिंग नहीं होगी। वहाँ पे स्टेटमेंट कंक्लूजन होगा, स्टेटमेंट एंड अजम्पशन होगा, इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं वो ज़्यादा पूछे जाएंगे। एंड फिगर से रिलेटेड यानी कि नॉन वर्बल रीजनिंग भी यहाँ पे ज़्यादा पूछी जाएगी, ठीक है। तो आगे हम बात करते हैं यहाँ पे देखिए मैथमेटिक्स में, तो मैथमेटिक्स काफ़ी टफ होने वाला है, ठीक है। अगर हम बात करें अर्थमेटिक की तो यहाँ पे देखिए पूरा ये सब कुछ दिया गया है, ठीक है। अगर इसके बारे में हम धीरे धीरे बात करेंगे तो ये वीडियो कम से कम आधे घंटे का चले जाएगा और आप देखोगे नहीं, ठीक। तो अगर आप कहोगे कि सर हमें डिटेल में पूरी सिलेबस बता दीजिए, एक एक चीज़ समझा दीजिए, तो वो मैं आपको कर दूंगा, ठीक है। यूनिटी मेथड आएगा यहाँ पे, एलिमेंट्री नंबर थ्योरी आएगी, ठीक है। आ, उसके बाद देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अलजेब्रा भी होगा, टेक्नोमेट्री भी होगी, ज्योमेट्री भी होगी, ठीक है। आप समझ सकते हैं स्टैंडर्ड क्या रहने वाला है इसके पेपर का। और वैसे भी जो N D A C D S दे चुके हैं उनको पता होगा कि पेपर जो लेफ्टिनेंट पद के लिए होंगे वो इतना हलवा पेपर नहीं आएंगे, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं, स्टैटिस्टिक्स भी आएगी यहाँ पे। और पेपर सेकंड की बात करें जनरल नॉलेज में, तो जनरल नॉलेज का सब कुछ आएगा जो भी है, ठीक है। और इंग्लिश की बात कर लें तो इंग्लिश में भी जितना सब कुछ होता है, चाहे वो एरर स्पॉटिंग हो, जम्बल्ड हो, सिनोनिम्स एंटोनिम्स हो, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन हो, पैरा जम्बल हो, ये सब चीज़ें जो होती हैं कॉमन सी इंग्लिश में, वो सब चीज़ें रहेंगी, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं to ensure candidates to ensure their eligibility for the examination, यानी कि वो हैं कि नहीं है। और the candidate applying for the examination should ensure that they fulfil all the eligibility conditions for exam admission to the examination. Their admission at all the stages of the examination will be purely provisional subjects to satisfying the prescribed eligibility condition. Mere issue is the admission certificate to the candidate will not imply that the candidate has been finally cleared by the complete authority, ठीक है। तो आप ही को ये करना है कि जो भी आप दीजिए यहाँ पे वो सब चीज़ें सही होनी चाहिए, गलत कोई भी चीज़ यहाँ पे नहीं हो, ठीक है। इतना ही बस आपको समझ लेना है। Maximum time for each two hours यहाँ पे हमने पहले बात कर ली है। देखिए क्वालिफाइंग मार्क्स पहले ही कर दिया है। क्वालिफाइंग मार्क्स क्या है, minimum forty percent mark in each, ठीक है, हर टॉपिक में, यानी कि फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे और फिफ्टी का अगर मैं फोर्टी परसेंट करूँ तो यहाँ पे बनता है ट्वेंटी मार्क्स, यानी कि हर सब्जेक्ट्स में आपको ट्वेंटी मार्क्स तो लाना ही है, बट ओवरऑल फिफ्टी परसेंट मार्क्स भी लाने पड़ेंगे, ठीक है। ये मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है, इससे आप एसएसबी के लिए या आगे की चीज़ों के लिए नहीं बुलाए जाएंगे। यहाँ पे इतना आपके पास होना ही चाहिए, फिर यहाँ से मेरिट बनेगी। आगे बात कर लेते हैं टाइप ऑफ एग्जाम की, तो वो ऑब्जेक्टिव होगा ओ एम आर बेस्ड, ठीक है, और ऑनलाइन नहीं होगा। पेनल्टी फॉर रॉन्ग आंसर होगा, वो आगे देख लीजिएगा, ठीक है। फीस डिटेल की बात कर लें तो दो सौ रुपये है, ठीक है, वो आप फीस डिटेल देख सकते हैं, दो सौ रुपये फीस है जनरल एंड ओबीसी की। हाउ टू अप्लाई, ठीक है, join territorial army dot N I C dot in पर जाके आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए बाकी ये admit card of written examination, तो आप ये देख सकते हैं कि the admit card will be made available online for being downloaded after submission application by the candidate, ठीक है। तो एप्लीकेशन वो भी धीरे धीरे आ जाएगा, वो सब चीज़ें आगे की हैं।
और फॉर्म आप भर दीजिएगा दोस्तों। और देखिए एग्जामिनेशन सेंटर की बात की गई यहाँ पे। और अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं terms and conditions of services, important of training, selection procedure, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसीडर की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो देखिए candidate whose application form and found correct will be called for screening, ठीक है। Written exam followed by interview, ठीक है। ये only if passed in written exam, अगर आप रिटन एग्जाम निकालते हैं तो आप स्क्रीनिंग के लिए बुलाए जाएंगे by a preliminary interview board PIB, ठीक है। उसके बाद आप पहले पीआईबी दोगे, ठीक है, उसके बाद आप दोगे एसएसबी, ठीक है। सर्विस सिलेक्शन बोर्ड की तरफ से जो एसएसबी होता है, जो एनडीए सीडीएस तैयारी की है वो समझते होंगे क्या चीज़ है ये, ठीक है। उसके बाद फिर मेडिकल होगा आपका, फिर फाइनल सिलेक्शन होगा, ठीक है। Vacancies of male and female candidate will be determined as per the organisational requirement, ठीक है, वो उनके ऊपर डिपेंड करता है। एम्बॉडीमेंट ऑफ ट्रेनिंग की बात करूँ तो one month basic training in the first year of the commission, two month annual training camp every year including the first year, three month post commission training within first two years at I M A Dehradun, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं। टर्म्स एंड कंडीशंस हैं यहाँ पे, वो ज़्यादा कोई मायने नहीं रखते। आप यहाँ पे देखिए कि मिनिमम रैंक जो आपकी होगी वो स्टार्टिंग होगी लेफ्टिनेंट से, जो लेवल टेन का होगा, और यहाँ पे बेसिक सैलरी आप देख सकते हैं। और वैसे भी जो सेना में जाना चाहता है वो सैलरी के लिए नहीं जाता है, और पद के लिए जाता है और देश की सेवा के लिए जाता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे हैं। और बाकी आपको जो भी देखिए ये फॉर्म कैसे होगा यहाँ पे, ठीक है, जब आगे होगा तो आपको मैं बस इतना एक चीज़ कहना चाहूँगा दोस्तों कि अगर आप ये फॉर्म फिलअप करते हैं और आपको लगता है कि आपको कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं मिस हो गई है तो आप हमें कमेंट करके बोल सकते हैं, हम वो चीज़ें आपको जल्द से जल्द प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। तो वीडियो देखने आपका बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद।